नमस्कार दोस्तों, आप जुड़ चुके हैं Dainik State Samachar के साथ और इस वक्त अगर हम किसी चर्चा पे हैं और आपके साथ मैं एक बात साझा करना चाहूँगी। आज भारत के मशहूर पत्रकार वेद भसीन साहब जी का जन्मदिन है। जी हाँ, इनका नाम बड़े शानो शौकत से लिया जाता है। मैं आपको बता दूं, जम्मू कश्मीर में डेली इंग्लिश जो पेपर है, डेली इंग्लिश मैगजीन जो है, वो सबसे पहले इन्होंने ही लाई थी। इन्होंने अपनी शाखाएं जो हैं पूरे भारत में अलग-अलग जगह भी छोड़ रखी हैं। जो इनके शिष्य थे काफ़ी भारत में हर जगह पे हैं। इसी के चलते आज एक हमारे साथ अखनूर में भी कुंवर शक्ति सिंह जी हैं, जो कि अखनूर प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट भी हैं, कश्मीर टाइम्स से हैं। इन्हीं से इनके जीवन पे एक रोशनी डालेंगे, आखिर वेद भसीन साहब जी का कितना योगदान पत्रकारिता को लेकर हमारे भारत में रहा। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Rabia ji.
Shakti ji, आज हमारे पत्रकार वेद भसीन साहब जी का जन्मदिन है। हम सभी उनको श्रद्धांजलि जो है वो अर्पित करते हैं, दिल से उनको नमन करते हैं। लेकिन हम जानना चाहते हैं उनकी जीवन शैली के बारे में, आखिर उन्होंने किस तरह से अपना पत्रकारिता को देखते हुए अपना ये कर्तव्य जो है वो निभाते आए थे।
देखिए, वेद भसीन साहब इतनी बड़ी शख्सियत थे कि हर कोई आदमी उनको जानता है। अगर आप गूगल पर भी सर्च करेंगे, वहाँ विकीपीडिया में या कहीं और जगह, जो टाइम्स ऑफ इंडिया में, Washington Post, New York Times, इस फ्राइडे टाइम्स, ऐसे लिंक्स खुल जाएंगे तमाम, जिनमें ये वेद भसीन जी की ज़िंदगी का सारा फ़लसफ़ा होगा। जहाँ तक मेरा तल्लक है तो मेरे और भसीन साहब के पारिवारिक संबंध थे, तब मैं बहुत छोटा था और मेरे पिताजी का देहांत उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ। तब मैं एक स्टूडेंट था और उन्नीस सौ पचानवे में मैंने कश्मीर टाइम्स के साथ फ्रीलांसिंग शुरू कर दी और वो मुझे बड़ा प्यार करते थे। मतलब कई बार इतना प्यार करते थे कि जब मैं कश्मीर टाइम्स के दफ्तर जाता था तो जाती दफ़ा मुझे बीस रुपये दे देते थे कि एक बच्चा आया है अखनूर से चल के और इसको कुछ ना कुछ देना चाहिए। <laughs> तो और कई बार तो ऐसा भी होता था कि जो कश्मीर टाइम्स की इमारत है जम्मू में, उस बिल्डिंग में जो उनका दफ्तर था, चैम्बर था, उसके अंदर जाने में मुझे डेढ़ डेढ़ साल भी इंतज़ार करना पड़ता था। वो इतने मसरूफ़ रहते थे। मैं ही नहीं, बड़े बड़े मिनिस्टर भी जो हैं वो उनसे बड़ी मुश्किल से मिल पाते थे। तो वेद भसीन अपनी शख्सियत के मालिक खुद थे। उन्होंने अपने आप को खुद बनाया, खुद तराशा।
वो आ, उनका विद्यार्थी जीवन से ही वो बड़े एक्टिव थे, मतलब एक स्टूडेंट लीडर थे। फिर विद्यार्थी जीवन में ही उन्होंने एक अखबार शुरू कर दी। फिर वो थोड़ा पॉलिटिक्स में भी एक्टिव हुए। और पॉलिटिक्स में एक्टिव होने का मतलब ये नहीं कि किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ एक्टिव हुए, वो एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट के रूप में भी जाने गए। और वो ह्यूमन राइट्स के ऊपर काफ़ी काम करते थे, पीस के ऊपर बहुत काम करते थे। और जर्नलिस्ट तो जाहिर है कि वो जिस श्रेणी के जर्नलिस्ट थे उनका सानी कोई नहीं है। उनका, उनके सामने आप किसी और दूसरे आदमी को नहीं रख सकते कि वेद भसीन के मुकाबले का जर्नलिस्ट कोई और होगा। मुझे तो पूरे हिंदुस्तान में नहीं कोई लगता है।
सर, जैसे अगर हम हिंदुस्तान की बात करें, काफ़ी जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने पत्रकारिता शुरू की, काफ़ी टाइम से शुरू की, लेकिन वेद भसीन साहब में ऐसी क्या खास बात थी जो आपको मोहित कर गई और जो आने वाली पीढ़ी, जैसे कि आने वाले हमारे जर्नलिस्ट हैं, उनको भी उनसे वो चीज़ सीखनी चाहिए?
देखिए राबिया जी, एक बात बड़ी साफ है पत्रकारिता में। अगर आप समझते हैं कि जो सरकार सत्ता में है उसका गुणगान नहीं करेंगे तो हम राष्ट्रवादी नहीं हैं, तो ये एक गलत धारणा है। पत्रकारिता निष्पक्ष होती है और पत्रकारिता का ना ही कोई धर्म होता है। पत्रकारिता के लिए सारे धर्म एक जैसे होते हैं। तो इन चीज़ों से ऊपर उठ के की जाने वाली पत्रकारिता ही सही पत्रकारिता है। यही हमने वेद भसीन साहब से सीखा, यही हमने कश्मीर टाइम्स यूनिवर्सिटी से सीखा। मैं तो उसे एक विश्वविद्यालय मानता हूँ, वो विश्वविद्यालय जहाँ से आ, कई लोग निकलकर आज भारत के बहुत बड़े मुकाम पर पत्रकारिता कर रहे हैं, विदेश में कर रहे हैं, दिल्ली में कर रहे हैं और कई जगह कर रहे हैं। और कश्मीर कश्मीर टाइम्स के नाम पे मुझे याद आता है कि मैं आ, आज तक मैं इंटरव्यू देने के लिए गया, 2007 की बात थी। दीपक भी वहीं पे थे, दीपक चौरसिया। तो मेरा इंटरव्यू लेना था, कमर वहीद नकवी साहब थे मैनेजिंग एडिटर। तो जब मेरा नंबर लगा अंदर जाने का तो उन्होंने ढाई मिनट ही मुझे बिठाया, उनके पास भी ज़्यादा वक्त नहीं था। तो उन्होंने पूछा, हाँ आप जम्मू से आए हैं, अच्छा अच्छा, तो किस में काम किया है? मैंने कहा जी मैंने दैनिक जागरण में काम किया है, मैंने कश्मीर टाइम्स में काम किया है। उन्होंने मेरी बात को वहीं पे काट दिया। कहते कश्मीर टाइम्स में काम किया है? मैंने कहा हाँ किया है। चलो ठीक है फिर। तो उसके बाद जो होना था हो गया, अच्छा हुआ। इसी तरह मैं जब आउटलुक न्यूज़ मैगजीन में काम इंटरव्यू देने गया तो वहाँ थे अपने आलोक मेहता जी।
आलोक मेहता जी ने पूछा वही बात, वही सवाल, कहाँ काम किया है? मैंने कहा यहाँ यहाँ किया है। उन्होंने कहा कश्मीर टाइम्स में काम किया है? मैंने कहा किया है। कहते ठीक है जी, आप ऊपर चले जाइए, हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं दिवाकर जी, वो आपको समझा देंगे जम्मू से कैसे खबरें भेजनी है। तो कश्मीर टाइम्स वो नाम है। कश्मीर टाइम्स एक कलंक नहीं है, कश्मीर टाइम्स एक बहुत बड़ा।
आपका कहने का मतलब है वेद भसीन साहब जी ने पूरे भारत में अपनी एक छवि जो छोड़ी वो कश्मीर टाइम्स से छोड़ी और कहीं ना कहीं उनका नाम इसलिए अदब से लिया जाता है, आज भी लोग उनको याद रखते हैं क्योंकि वो अपने काम में काफ़ी माहिर थे।
हाँ, बिल्कुल, वो अपने काम में काफ़ी माहिर थे और वो अपने काम से कभी कोई समझौता नहीं करते थे। उन्होंने जर्नलिज्म के जो एथिक्स हैं उनसे कभी समझौता नहीं किया। यही एक कारण था कि बीच बीच में कोई ऐसी वेव्स आती रही, कुछ ऐसा माहौल बनता रहा जिनको कश्मीर टाइम्स के खिलाफ खड़ा किया गया, कश्मीर टाइम्स के खिलाफ एक झूठा प्रोपेगेंडा फैलाया गया, कुछ सरकारी माहौल ऐसे बनाए गए कि कश्मीर टाइम्स को किसी तरीके से बंद करवा दिया जाए, ये बड़ा सच साफ छापते हैं, ये बड़ा मतलब उस सच छापने को वो एंटी नेशनल कहते थे। दिक्कत की बात ये थी कि उनसे ये हजम नहीं होता था।
सुना जा, सुना जाता है वो काफ़ी विवादों में भी रहे, इसके पीछे क्या वजह थी?
विवादों में तो वो आदमी हमेशा रहेगा जो विवादों में तो वो भी रहा था जिसने कहा था धरती गोल है, है ना। विवादों में तो वो हम आदमी हमेशा रहेगा जो पहली बार एक सच्ची बात करेगा। उसके बाद वो सच्ची बात चाहे बाद में प्रचलन बन जाए सदियों तक, वो लोग विवादों में नहीं रहेंगे, लेकिन जो पहली बार सच्ची बात करेगा, कड़वी बात करेगा, वो विवादों में जरूर रहेगा। वो बातें क्या थी? वो बातें यही थी कि लोगों को हुकूमत द्वारा बेवकूफ़ नहीं बनाया जाए, लोग एक्सप्लॉइट नहीं हो, लोगों के साथ जस्टिस हो, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस नहीं हो, हिंदुस्तान और पाकिस्तान में अमन का रिश्ता रहे, प्यार का रिश्ता रहे, मोहब्बत का रिश्ता रहे, ट्रेड रहे, कल्चरल डायलॉग रहे। इसमें बुरी बात क्या थी? सैंतालीस के बाद ही बना ना पाकिस्तान।
जी।
हमारी संस्कृति, बोलियां, खाना पीना सब कुछ एक ही तो जैसा है।
जी।
और उस ज़माने में मुझे याद आता है कि भसीन साहब के साथ एक बार मैं बैठा था तो वो बड़ी हंसने वाली <laughs> बात मतलब आ गई कि मैंने कहा ये देखिए ये क्या तरीका है कि उस तरह उस तरफ की अखबारें इंडिया में नहीं आ रही हैं, मतलब पाकिस्तान की न्यूज़पेपर इंडिया में नहीं आ रहे हैं, लेकिन वाशिंगटन पोस्ट जो है या न्यूयॉर्क टाइम्स जो है वो आपको कनाट प्लेस में दिल्ली शाम को मिल जाती है, चाहे दूसरे दिन की तीसरे दिन की। तो पाकिस्तान की अखबारें यहाँ पे क्यों नहीं आ रही हैं? वो हंसने लगे, कहते उससे क्या फ़र्क पड़ता है, इंटरनेट पे तो सब कुछ है।
जी।
इंटरनेट पे आप कोई भी वेबसाइट किसी की, वहाँ के फ्राइडे टाइम्स की खोल लो, द न्यूज़ की खोल लो, किसी की खोल लो, तो आप पढ़ सकते हो। इसी तरह से हमारी अखबारें इंटरनेट पे वो पढ़ सकते हैं। और कश्मीर टाइम्स ही जम्मू कश्मीर का पहला ऐसा न्यूज़पेपर था जो नेट पर गया, जिसकी वेबसाइट बनी, बाकियों की बड़ी बाद में बनी है। हाँ।
सर, आप एक खुद पत्रकार हैं, आज हमारे व्यूवर्स जो देख रहे हैं, आज काफ़ी पत्रकार जो हैं शायद वो भी देख रहे होंगे। वेद भसीन साहब खुद भारत के बहुत प्रसिद्ध हमारे पत्रकार थे। आज सभी पत्रकारों के लिए आप क्या संदेशा, लोगों के लिए क्या संदेशा जो है वो देना चाहेंगे, क्योंकि आज कहीं ना कहीं आज इनको श्रद्धांजलि जो भी वो भी आपने हम लोगों की देना बनती है।
देखिए, पत्रकारों के लिए संदेशा यही है कि ज़िंदगी में जब आप पर किसी सियासी पार्टी का टैग लग गया तो वो आपके लिए एक बदनुमा दाग है, वो आप पूरी ज़िंदगी भी धोते रहेंगे, नहीं धुलेगा। हाँ, इन्फ्लुएंस्ड होते हैं कई पत्रकार कई चीज़ों से, वो अलग बात है। कुछ पॉलिसीज मैटर भी होते हैं। हम देख रहे हैं आजकल भारत में कुछ न्यूज़ चैनल क्या कर रहे हैं, उसकी भी एक, एक, एक लिमिट होनी चाहिए। लेकिन आप बिल्कुल नंगे धड़ंगे होके बेशर्मी के साथ जब आप यूं लगने लगे कि आप किसी पॉलिटिकल पार्टी के टाउट हैं, आप उनके एजेंट हैं, तो मुझे लगता है कि ये पत्रकार बिरादरी, बिरादरी पे एक बहुत बड़ा धब्बा है। इन चीज़ों से बचने की ज़रूरत है। और अगर आप प्रिंट मीडिया में हैं तो छाप दीजिए, जो सच है छाप दीजिए। हो सकता है आने वाले 2 साल 4 साल में लोग आपको कुछ ना कुछ उल्टा सीधा कहते रहें, लेकिन जो इतिहास है, जो दूसरी जनरेशन होगी, जो तीसरी जनरेशन होगी, या जो उसके बाद की जनरेशन होगी जर्नलिज्म की, वो कहेगी नहीं यार, उस बंदे ने उस, उस वक्त में वो बात बिल्कुल सही कही थी। वो कोट की जाएंगी आपकी बातें, आपकी खबरें तक कोट की जाएंगी। तो निष्पक्ष होके पत्रकारिता करिए, डरिए मत, ये मैं कहता हूँ।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया शक्ति जी आपका। ये थे दोस्तों हमारे साथ कुंवर शक्ति सिंह जी, जो कि वेद भसीन साहब जी के एक अगर बोलें शिष्य भी हैं। आज भारत में उनके शिष्य काफ़ी जगह पे हैं, हम उन तक तो नहीं पहुंच सकते, लेकिन ये अभी यहाँ पे हमारे बीच में थे, इसीलिए एक रोशनी, एक प्रकाश जो है हमने वेद भसीन साहब जी की जीवन शैली पे डाला। और इसी के साथ सभी पत्रकारों की तरफ से आज हम दिल से उनको नमन करते हैं, उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए आज्ञा, मैं राबिया खजूरिया, Dainik State Samachar के लिए।